दोस्तों, अगर किसी व्यक्ति के खिलाफ कोई F I R दर्ज है और उसका पुलिस वेरिफिकेशन होना है किसी भी कारण से, तो उसे प्रॉब्लम फेस करनी ही पड़ेगी। तो क्या करना चाहिए? केवल ऐसा नहीं है दोस्तों कि साहब जॉब सिलेक्शन में ही पुलिस वेरिफिकेशन होता हो, और दूसरी चीज़ों में भी होता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप पासपोर्ट बनवाने जाते हैं तो उसमें भी आपका पुलिस वेरिफिकेशन होता है। आप अगर ड्राइविंग लाइसेंस बनवा रहे हैं उसमें भी अगर आपके विरुद्ध कोई F I R pending है तो भी दिक्कत आएगी। अगर आप कैरेक्टर सर्टिफिकेट बनवाते हैं तो पुलिस वेरिफिकेशन होता है। पार्षद का चुनाव लड़ते हैं तो उसमें कैरेक्टर सर्टिफिकेट की आवश्यकता पड़ती है, इसलिए उसमें पुलिस वेरिफिकेशन होता है आपका। तो कुल मिलाकर के क्या कर सकते हैं हम कि हमारे ऊपर कोई F I R दर्ज है या कोई केस है, उसको कैसे हम निपटे कि पुलिस वेरिफिकेशन में दिक्कत ना आए। तो आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। इस वीडियो को पूरा देखें, काम जरूर आएगा, और लाइक शेयर जरूर करें, और नया फॉलोवर हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि दोस्तों ऐसे ही काम के वीडियोस हमारे चैनल पर आते रहते हैं। तो दोस्तों सबसे पहली बात कि देखो, अगर आपका किसी जॉब में सिलेक्शन हुआ है या फिर आप पासपोर्ट अप्लाई कर रहे हैं या किसी भी तरीके के आपको फॉर्म में अप्लाई कर रहे हैं जिसमें पुलिस वेरिफिकेशन होना है, तो उस कंडीशन में अगर आपके विरुद्ध कोई F I R दर्ज हुई है ना दोस्तों, तो उसकी डिटेल देना चाहिए। अगर आप छिपाते हैं तो ये भी एक रीज़न बन जाता है आपके विरुद्ध एक्शन लेने का। इसलिए अगर आपके विरुद्ध थाने में F I R दर्ज हो चुकी है और जहां रिक्वायरमेंट पूछी गई है आपसे कि भाई क्या कोई केस है, कोई F I R है, तो डिटेल देनी चाहिए, पहली बात। दूसरी बात कि जैसे मान लीजिए आपका सिलेक्शन हो गया जॉब के अंदर, अब आपका पुलिस वेरिफिकेशन होना है, लेकिन आपके विरुद्ध एक मामला दर्ज है या जिसमें मामला आपका कोर्ट के अंदर चल रहा है, कुल मिला के आपके ऊपर एक मुकदमा दर्ज है। तो दोस्तों सबसे बेस्ट सॉल्यूशन ये है, आप उस केस को जल्दी से जल्द ख़त्म नहीं करवा सकते, बहुत टाइम लगता है केसेस के अंदर। इसलिए सबसे बेस्ट है कि जो शिकायत करता है, कंप्लेनेंट है, उसके पास जाए, उससे बातचीत करें, उसको कन्विंस करें कैसे भी करके, हाथा जोड़ी करके करें, प्यार से करें, रिक्वेस्ट करके करें, मनोहार करें उसका। कुल मिला करके अगर वो कन्विंस हो जाता है आपसे समझौता करने के लिए, तो ये सबसे बेस्ट और सबसे त्वरित तरीका है जिसमें तुरंत आपका केस का निस्तारण हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, मान लीजिए कि बंदा आपसे एग्री हो गया है सेटलमेंट करने के लिए, लेकिन दोस्तों केसेस अलग अलग कैटेगरी के होते हैं। कुछ मामले ऐसे होते हैं जो कि सीधे तौर पर राजीनामा योग्य होते हैं, जिनमें आप जाओ कोर्ट में राजीनामा पेश करो और केस खत्म, जजमेंट की कॉपी लो, संबंधित लोकल थाने पे जाकर के सबमिट करा दो, पुलिस वेरिफिकेशन में कोई दिक्कत नहीं आएगी। कुछ मामले ऐसे होते हैं जिसमें से कुछ धाराएं तो ऐसी होती है जिनमें राजीनामा हो सकता है और कुछ धाराएं ऐसी होती है जिनमें राजीनामा नहीं हो सकता। तो भाई उस कंडीशन के अंदर जिनमें राजीनामा हो सकता है उसमें तो पेश कर दो, और जिनमें नहीं हो सकता उनमें बयान चेंज करवाएगा आपका वकील। जो बात उस धारा से रिलेटेड है उससे अलग बात करवाएगा आपका वकील। या फिर कोई मामला ऐसा हो सकता है कि साहब जिसमें राजीनामा हो ही नहीं सकता, फिर out of the court settlement किया जाता है, कन्विंस किया जाता है पार्टी को कि भाई ये जो तेरे चोट लगी, फॉर एग्जांपल मान लीजिए उसके 307 की चोट लगी है, उसके यहाँ पर कोई चाकू जैसी चीज़ या नुकीली चीज़ घुसी है पेट के ऊपर और आपके ऊपर लग गई 307 धारा, यानी हत्या के प्रयास की। तो भाई उस कंडीशन के अंदर वो ये कह सकता है कि साहब मैं भाग रहा था और एकदम से मैं गिरा तो एक नुकीली चीज़ मेरे यहाँ घुस गई, जिसके बाद मुझे होश ही नहीं था, मैं तो साहब हॉस्पिटल में मुझे होश आया और मेरे घर वालों ने पता नहीं जिस भी व्यक्ति ने F I R दर्ज कराई कि साहब मुझे तो पढ़ा लिखा नहीं हूँ या मुझे पता नहीं है साहब मैंने तो ये F I R दर्ज कराई थी, इसमें ये बातें कैसे लिख दी गई, ये वो F I R ही नहीं है। तो कुल मिलाकर के मेरा भाव ये है कहने का कि हम बयान चेंज करवा देते हैं। तो उस कंडीशन के अंदर आउट ऑफ द कोर्ट होता सेटलमेंट। तो तीनों कंडीशन बता दी मैंने। सबसे बेस्ट तरीका है कि अगर आप सेटलमेंट करते हैं तो ये एक बरी की कैटेगरी में आता है और आपको जॉब देने में कोई दिक्कत नहीं आएगी किसी भी अथॉरिटी को। तो एक बेस्ट ये सॉल्यूशन हो गया। दूसरा कि बहुत से केसेस ऐसे होते हैं दोस्तों, तुच्छ कैटेगरी के होते हैं, छोटे कैटेगरी के होते हैं, जिनमें आप जुर्म स्वीकार करके मामले को सेम डे ख़त्म करा सकते हैं। लेकिन इसमें क्या होता है, आप कोर्ट से निवेदन करते हैं प्रोबेशन ऑफेंडर एक्ट का एडवांटेज देने के लिए, यानी जो आपने जुर्म स्वीकार किया है उस जुर्म स्वीकार का जो कन्विक्शन कोर्ट ने किया है, जो सजा आपको दी है, उसका आपकी जॉब में, अगर आप जॉब में हैं तो उस पर कोई इम्पैक्ट ना पड़े, या फिर अगर आप इन फ्यूचर जॉब करने वाले हैं तो उस पर कोई इम्पैक्ट ना पड़े। तो जो सेक्शन 3-4 का लाभ आपको देता है कोर्ट, लेकिन मैं आपको ये सलाह नहीं दूंगा कि आप जुर्म स्वीकार करें, बट ये भी एक ऑप्शन है। ये ऐसा ऑप्शन है जिसको आप इस्तेमाल ना ही करें तो बेहतर है, क्योंकि ये एक इम्यूनिटी वाला सिस्टम है। इसमें केवल आपको एक बार लाइफ में एडवांटेज देने का मौका है कोर्ट के पास, और मैक्सिमम केसेस के अंदर दे सकती है। ऐसा नहीं है कि सभी में, मैक्सिमम में आपको मिल सकता है ये लाभ। तो ये एक मौका है तो इसको व्यर्थ ना करें किसी छोटे मोटे मामले में। तो इसलिए सबसे पहला बेस्ट है कि आप जाएं समझौता। सेकंड, कन्विक्शन वाला आप इस्तेमाल करना चाहें तो कर सकते हैं, बट मैं आपको इसके लिए सलाह नहीं दूंगा, लेकिन ये एक ऑप्शन है इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। तीसरा, कि दोस्तों मान लीजिए आपके ऊपर कोई केस है और ऐसा केस है कि भाई बहुत ज़्यादा इफेक्ट नहीं करने वाला आपकी करियर को, कन्विक्शन के बाद भी और बिना कन्विक्शन के भी पेंडिंग रहते हुए भी, अगर आपके विरुद्ध कोई मामला चल रहा है, पेंडिंग है, तो आप डिटेल देके चल ही रहे, मैंने बताया स्टार्टिंग के अंदर। आपको जो नियुक्त देने वाला है, नियुक्ति देने वाला नियोक्ता है, यानी जो जो अथॉरिटी है, जो आपको जो आपको चयन करने वाली है, उन्होंने आपकी जो उस केस की वजह से आपकी जो ज्वाइनिंग है उसको पेंडिंग कर दिया है। तो उस कंडीशन के अंदर भाई जब ये दोनों स्टेजेस तो आगे आ गए अपन, पहले समझौता हुआ नहीं है, दूसरी के अंदर कन्विक्शन अपन ने कराया नहीं है, अब तो पुलिस वेरिफिकेशन के अंदर पता चल गया है यहाँ पर कि साहब हमारे विरुद्ध तो एक मामला था जो कि अब ज्वाइनिंग नहीं दे रहे डिपार्टमेंट, अब क्या करेंगे। तो उस कंडीशन के अंदर आप डिपार्टमेंट से बात करें पहले तो कि सर क्या रीज़न है जो मुझे ज्वाइनिंग नहीं दी जा रही, जो केस है इतना हैवी नहीं है या उस कैटेगरी में नहीं आता है जिसमें आप मुझे डिबार कर दें, तो फिर ज्वाइनिंग क्यों नहीं दी जा रही। तो रीज़न देते हैं आपको कि भाई देखो ऐसा है, हम इन इन कंडीशन के अंदर आपको ज्वाइनिंग दे सकते हैं, अब इन कंडीशन को आप फुलफिल कर दें, जो भी कंडीशन वो बताएं। फॉर एग्जाम्पल वो कहते हैं कि भाई इस केस में सेटलमेंट करके हमें सब सोलह नामा ला के पेश कर दो, ज्वाइनिंग दे देंगे, या फिर आप बरी हो के आओ, ज्वाइनिंग दे देंगे। तो ये जो कंडीशन है आप फुलफिल कर सकते हो तो बेस्ट है, नहीं कर सकते तो फिर आपको रिट फाइल करना चाहिए हाई कोर्ट के अंदर। और हाई कोर्ट से मैक्सिमम चांसेस ये होते हैं कि आपको ज्वाइनिंग मिल जाती है केस पेंडिंग रहने के दौरान भी। कुछ मामले ऐसे होते हैं जिनमें आपको दिक्कत आ सकती है। फॉर एग्जाम्पल मैंने बताया मॉरल टर्पिट्यूड, नैतिक नैतिक अधमता से रिलेटेड मामले, ऐसे कैटेगरी बनी हुई है कि कौन कौन से मामले हैं जिनमें आपको जॉब लेने में दिक्कत आती है। तो कौन से मामले हैं अगर आप जानना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके बताएं, उस पर डिटेल्ड वीडियो लेकर के आऊँगा जल्दी ही। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों। Thank you.